सब परसें, सब परसेंट, सब परसेंट, जिने भोट से जीतने बाले हैं सुद्धाइक प्लास, रिकॉर्ड तोड़ेंगे बक्सर का भाजपा का हेलिकॉप्टर लैंड करता है, उसे पांच उगुना हमारे हैं ये गाउं में सभामेर, लोग जूट रहे हैं दंके की छोट कहीं उसमें चूप चाप लालते वाला भी से नहीं है, खुलम खुला लालते लिए, बक्सर की में क्या क्या हो उन्डों हो भाटेंदर पांच उनका कोई गारेंटी नहीं है मोडी का, केवल और केवल ही गई है कि वो कैसे पूर्शी उनको मिले, और देश के प् नमस्कार आप देखना शुरू कर चुके हैं, कैप्टल टीवी बिहार और मैं आपके साथ सरोज सिंग, गर्मी बहुत है बक्सर में, नेता परिसान है, पत्रकार भी परिसान है, लेकिन जहां हम बैठे हैं, लोधास गाउं में, यहां पर एक काईकरम है, राजत प्रत्यास हैं, सुधाकर सिंग जी, लाल्टेल जलाने की एकोसिस राद दिन कर रहा है, माहर बना हुआ है, लेकिन जनता थोड़ी चुप दिखाई पड़ती है, क्या सुधाकर जी, चुप चाप, लाल्टेल चाप होने वाला है बक्सर में? आपको जनता चुप कहां दिखाई दे रही है, आप जहां है, सभास थल पर, भाजपा का हेलिकॉप्टर लेंड करता है, उसे पांच गुना हमारे यहां एक गाउं में सभा में लोग जूट रहे हैं, तो चुप चाप कहां है, सडकों पे इतनी गर्मी में भी सडकों पे ख चुना में पार्टिसिपेट कर रही है, दंके की चोट पर कहीं उसमें चूप चाप लालते वाला विसे नहीं है, खुलम खुला लालते हैं, लेकिन एक सवाल बक्सर में पूछा जाता है, मितलेश तिवारी गोपाल गंद से आते हैं, असुनी चोबे भागलपूर से आते ह हैं, ऐसा क्यों होता है, कि बक्सर का बेटा छूट जाता है, बाहर के लोग दिल्ली चले जाते हैं? नहीं, आप पूरे बिहार में, आप एक दर्जन सीटों पे देख रहे हैं, जो भारतिय जनता पार्टी यहां दूसरी जगह से लड़ा रहा है, जिनका कोई वहां राजनितिक वजूद नहों, कोई पहचान नहों, अस्वभावी कहें कि जब कनेक्ट नहीं है पिपुल से, तो अपने वहां इलाके में स्थानी रूप से मांग भी नहीं करेंगे, तो भारतिय जनता पार्टी को यह मुफीद है, सुवधा है, कि वह क्यों अडानी अंबानी के लिए दिल्ली में काम कर सकें, किसानों, मजदूरों, नौजवानों के लिए काम नहों, यह मसला है, बक सब्सक्राइब के जरिये हम इस मतलब के आप जो बात बता रहे हैं, इसका मतलब है, तो वो तो आपको कहीने कहीं फायदा ही मिल रहा है, कि आप बक्सर की जनता भी समझ रही है, कि लोकल इसू दिल्ली में उठा जाता है, भारतिय प्तियासी से, हम अगर सुधाकर सिंग को जिता के भेजेंगे, तो यहां की जो समस्या बक्सर की, वो दिल्ली तक संसत में भी गूजेगी, तो कहीने कहीं से यह आपको फायदा मिल रहा है, यह क्या हो रहा है, आपका अनुभव क्या है? यहां के लिए बक्सर के लिए मेडिकल रिसर्च इंस्ट्यूट मिला था, वो असनी चवब भागलपुर उसको सिफ्ट कर दिये, इसे जाहिर है कि यहां की जो हिस्से की जो हिस्सेदारी है, जो प्लानमंत्री भी दो हजार उन्नीस की लोकसवाचुना में कहे थे कि बक्सर कि लिए क्या क्या उन लोगों ने, भार्जेंता पार्टी के लोगों ने, यह कोई भी आएं जाएं, यह कुछ करने के मूड में ही नहीं है, और भारतिय राजनीती में, जब देश का प्रधानमंत्री का ही क्रेडिबल नहीं हो, जो यह कहे कि हमारे जो वाइदे थे जुमल कि लोगों को विश्वास होता है कि देश का प्रधानमंत्री जो कह रहे हैं, वही सत्य है, और भारतिय लोक तंत्र में प्रधानमंत्री भगवान नहीं होता, लेकिन भगवान से कम कि उसकी हैस्यत भी नहीं होती, लोगों को विश्वास होता है कि देश का प्रधानमंत्री जो कह रहे हैं वही सत्य हैं और हुए दो करोड हर साल नोकनी देंगे 15 लाको देंगे अपनी जुमले थे उनके हर खेर तक पारी पहुचाएंगे किसानों की आम दरीन देन्हीं गुना करेंगे। इस सारे उनके थे और उन्होंने कहा नारे नहीं जुमले थे। मैंने जूट बोला था। लेकिन लालू परसाथ को हम जेल भेज़ देंगे, तेजशु यादब को हम जेल भेज़ देंगे, यह मोदी की गारंटी है। यह क्या है? नहीं, मोदी जी की गारंटी जेल भजने की नहीं है. मोदी जी की क्यों लेकर ही गारंटी है, कि दूसरे दल के लोगों को कैसे अपने में सामिल करा लें, धन, बल के जरिये. हेमंत विश्वकर्मा जो देश के सबसे भ्रष्टतम नेता थे, उनको आसम का मुख्मंत्री बना दिया. बीये सेदूर अप्पा जो देश के सबसे मुख्धतम मुख्मंत्री थे करनाट तक कि अपुनह उनको मुख्मंत्री बना दिया. अजीद पवार के आलहार पहिन NCP को चुनाओ होराने का अवियान महराष्ट में चलाए और चुनाओ के बाद NCP उसी अजीद पवार को मुख्मंत्री बना दिया महराष्ट में. उनका कोई गारंटी नहें मोदी जी का. केवल और केवल ही कही है कि वो कैसे कुर्सी उनको मिले इसलिए उन्होंने देखे होंगे कि 75 साल में रीटायर कर राजनीती में रीटायर हो जाना चाहिए वो भारती जनता पार्टी के लिए बेंचमार्क मनाया. अटल विहारी बाश्वेई, इलकी आडवाडी और मुरली मनोहर जोसी जिन्दा रहते दफन कर दिये गए राजनीती में. अब वो देश के प्रणान मंत्री मोदी आज 75 साल पूरा होने के बार भी करें, 5 साल में उसे और चाहिए. इससे हासास्वत क्या है? ओ लोग जो दे पार्टी का नया चहरा, नया चरित्र. यह अपने आप में इस बेश की जनता समझ रही है, इसमें कोई सक नहीं है. इसलिए डराने वाली बात है कि हम जेल भेज देंगे, काउंट डाउन शुरू हो गया है, तो डरा किसको रहे हैं प्रधान मंत्री जी खुद डरे हुए है प्रधान मंत्री खुद डरे हुए है. आप बक्सर के लोगों के कि सुधाकर जी बक्सर के लिए कुछ करेंगे, तो क्या अगर आप जीत के दिल्ली जा रहे हैं, जाल चले जाएंगे, तो बक्सर के लिए कौन से तीन बड़े काम आप बक्सर के लिए करेंगे? बक्सर के लिए हर खेत तक पानी पहुँचाने का, हम लोग डर्णे लिये हैं, जिससे हमारा उत्पादन किसानों का बढ़ेगा, जो उत्पादन बढ़ेगा उसके मुल्य संदच्छन, जो अब डिश्टेस सेल है, उसको बंद कर देंगे, मुल्य संदच्छन देंगे, जिसस उसके लिए एक मेडिकल कॉलेज ठीक से हाँ अस्थापित करेंगे, जिसे कि लोगों का इलाज यहीं हो जाए, बक्सर को परेटन के हिसाब से बिक्सित करेंगे, जो अपार संभावना हैं बक्सर को ले करके, इसके आलावा जो जरजर सडकी उनको ठीक करेंगे, बिजली की ब किसके साथ बक्सर कोई भी दल ही निरिष्ट होगा, और दल के रूप में राष्टे जनता दल बहुजन समाज पार्टी और भाजपा चुनावल लड़ा, भाजपा, जो कि यहां सांसद रहे हैं, तो भाजपा ही निरिष्ट हैगा, तो आप मानने हैं कि भाजपा के जो बरावरी का हो, बडिष्ट हैं कि लोग हारें गे लोग, मुकाबला नहीं हो यह लेगी, तो जो माहल है आपका आक्रन है कि दो लाग भोट से आप बक्सर से जीतने जा रहे हैं, क्या यहां की जनता इसको मान रही है? इतने बोट से जीतने बाले है तो सुधाकर जी यह बताईए कि जनता कह रहे है दो लाग बोट से आप जीत रहे हैं जिम्हदारी आपके सामने बहुत बड़ी आने वाली है चार जुन के बाद तो क्या बकसर इस बात के लिए इतिमिनान रहे कि अब जो होगा बकसर में वो केवल ला केवल जनता के लिए होगा बाकि दिखावे के लिए कुछ नहीं होगा देखे हम लोग जन प्रत्निदी हैं और हम लोग काम किये हैं ये केवल बक्सर के लिए नहीं, ये बिहार के लिए भी जो बड़ा काम है, सब बिहार के लिए है, किसानों की मदद केवल अकिरे बक्सर में नहीं होगा, हम जब लडाई लड़ रहे होती हैं किसानों का, तो एक राष्टे सवाल है, और इसको करके दिखाएंगे हम लोग, य किर्सी रोड मेप को लेके आपका काफी विबात था और वो काते थे कि नहीं अनुभव की कमी है सुधाकर जी को इसलिए ऐसा बोलते हैं आप तो बिहार को देख लिए कि नितिश कुमार की पास कितना अनुभव है कि चार सो सीट पर भाजपा मांग रहे हैं वो चार हजार जिता रहे हैं ता ऐसे अनुभवी लोग से हम क्या बात करें नितिश कुमार जी बिहार के जीडिप में राष्टी एट और साढ़े तीन प परवायत कर दिया लोग और वो अभी दंब भर रहे हैं आप बिहार को कहा ले गए अर्फारीस परशेंट मदान बिहार में हो रहा है यह लोगों को चौकाता क्यों नहीं जहां देश में असी परशेंट मदान हो रहा है सीधी बात है पलायन है मैं बार बर कर रहा हूं चार वह पता देगा आप कभी भास के लिए तयार नहीं हुए आप कभी होंगे भी नहीं नितिजी आप जैसे लोग इस बिहार के लिए दुरभागी रहे हैं तो पूरे बिहार के परिपेच में भी पूछ सकते हैं लेकिन हम सहाबाद के परिपेच में पूछते हैं कि सहाबाद में किया लग रहा है महा गडबंधन कते सीटों पर जीत रहा है साहवा tiny कि ये हैं वादा और उल्ली का मूँ नहीं देखना पड़ेगा वक्सर में इतना काम होगा कि लोग कहेंगे कि हम बाहरी के चक्कर में आके अपना दस साल बरबाद कर चुके हैं आगे हम बरबाद नहीं करेंगे और सुधाकर सिंग जो बकसर का बेटा है वो बकसर के लिए क्या क्या करेगा इसका इंतजार बकसर की जनता को भी है और देश की जनता को ह हमारे साथ आप जोड़े सुधाकर जी आपका बहुत धन्यवाद